शाम तक काम करते करते दिमाग की नस नाड़ियाँ एकदम थक के चूर हो जाती। तो इन सारे योगासनों के अभ्यास से आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। साथ ही इन अभ्यासों को अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो इनसे आपके पूरे शरीर में एक पॉजिटिव इफेक्ट देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आपको पता है हमारे पूरे शरीर के जो क्रियाकलाप है वो हमारे ब्रेन से ही तो कंट्रोल होते हैं। यानी ब्रेन जो है वो हेड ऑफिस हो गया और यहीं से सारे के सारे ऑर्डर जो है हमारे शरीर में चलते हैं हार्मोन्स की मदद से। अलग-अलग ऑर्गन्स जो हमारे काम करते हैं इन्हीं ब्रेन के सिग्नल की वजह से ही। बाहर से जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है आपके सेंस ऑर्गन से, आँख, नाक, कान, मुंह, आपकी स्किन, ये सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट होके ब्रेन तक जाते हैं। और जब आपका ब्रेन ही थका रहेगा तो सोचिए वो ऑर्डर कितने ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होंगे। तो आपको ज़रूरी है कि आपके ब्रेन की कार्यक्षमता इम्प्रूव हो और मन शांत हो, जिससे कि पूरे शरीर की ओवरऑल जो कार्यक्षमता है, पूरे शरीर की ओवरऑल जो स्वास्थ्य है वो इम्प्रूव हो सके। तो चलिए ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए इन योगासनों को स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। आपको करना क्या है कि आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है। चैनल में नए आए हैं या कि आप में से बहुत से लोग वीडियो देखते तो हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाइए। नीचे जो घंटी का निशान दिख रहा है उसको ज़रूर दबा लीजिए। साथ ही अगर आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे तो इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सबसे पहला जो अभ्यास करेंगे इसका नाम है पर्वतासन या माउंटेन पोज। इसका अभ्यास करने के लिए देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले ऐसे वज्रासन में बैठ जाएंगे। अगर घुटने में दर्द है तो वज्रासन में बैठना आप अवॉइड करें, वज्रासन में फिर ना बैठें। फिर उसके बाद क्या करें, डायरेक्टली ऐसे टेबल टॉप पोजीशन पे आ जाएं इस तरीके से, ठीक। आप टेबल टॉप पोजीशन में ये सारी की सारी चीज़ें समझने के बाद फिर आप क्या करेंगे, अपने पैर की अंगूठे और उंगलियों को ऐसे मैट पर रखेंगे और धीरे से अपने घुटने को सीधा करते हुए इस तरीके से एक पर्वत के समान आपकी बॉडी की शेप बन गई, आकृति आ गई। लेकिन अभी भी यहाँ पे ये चीज़ें सही है नहीं। अब क्या करेंगे आप, छोटी-छोटी चीज़ें मैं बता रही हूँ। अब ना आपकी जो टेल बोन है, टेल बोन बहुत से लोग अगर नहीं जान रहे होंगे तो आपकी रीढ़ की हड्डी का जो सबसे निचला हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, इस वाले हिस्से पर ध्यान लेके जाइए और उसको थोड़ा सा पीछे की तरफ ऐसे पुश करेंगे और आपकी पूरी की पूरी जो रीढ़ की हड्डी का निचला हिस्सा है वो सीलिंग की तरफ यानी छत की तरफ होना चाहिए। अगर आप ऐसे सामने देख रहे हैं तो अपने सर को दोनों आर्म्स के बीच में, बाजुओं के बीच में ले जाते हुए आप फ्लोर की तरफ देखें या अपनी अंगूठे की तरफ देखें, जिससे कि आपकी पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी अच्छी तरीके से खींचे और ब्लड फ्लो सर की तरफ बहुत आसानी से फ्लो हो। और हल्का सा अपने पेट को अंदर की तरफ खींच के रखें, जिससे कि पेट पर भी हल्का दबाव आए और सर जो है आपका दोनों हाथों के बीच में है तो ग्रेविटेशनल फोर्स के ऑपोजिट जो है ब्लड फ्लो आपके सर की तरफ होगा। और इस पोस्चर को आप 30 सेकेंड ऐसे होल्ड करके रखेंगे यहाँ पर और नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ। पैर की एड़ियाँ और अंगूठे जुड़े हुए हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिए। ऐसे हल्का सा मैं इधर घूम जाती हूँ ताकि आपको दिखे, हाँ इस तरीके से ऐसे। और आप सर को अपने, अगर आप ऐसे हैं तो हल्का सा अपनी बॉडी को पीछे की तरफ पुश कीजिए और इस तरीके से पर्वत के समान आप इस पोस्चर को होल्ड करेंगे। अब यहाँ पर बहुत से लोगों को के साथ दिक्कत होगी कि उनकी एड़ियां ऐसे उठी होंगी या घुटने में बहुत दर्द होगा जिसकी वजह से पैर सीधा नहीं हो रहा है। तो क्या करेंगे, बॉडी को जब पीछे की तरफ ऐसे पुश करें तो हल्का सा घुटने को जैसे आप मोड़ेंगे, ऐसे घुटने को मोड़ेंगे, हिप को पीछे पुश करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी एड़ी जो है नीचे की तरफ जाएगी। और अगर अभी नहीं हो रहा है तो कुछ दिन थोड़ा सूक्ष्म व्यायामों का अभ्यास करें और इस पोस्चर को निरंतर अभ्यास करते रहें। तो धीरे से आप अपने घुटने को मोड़ लें और एड़ी को पीछे की तरफ पुश करें जितना हो सके, ज़बरदस्ती ना करें, और धीरे धीरे आपकी एड़ी ऐसे मैट से टच होना शुरू हो जाएगी। और अगर टच नहीं भी हो रही है तो एक छोटा सा आप टावल ले सकते हैं या अपनी ऑलरेडी जो आपके पास योगा मैट है ना उसको ही ऐसे मोड़ लें और अपनी एड़ी के नीचे ऐसे इस तरीके से रख सकते हैं। और फिर उसके बाद अपने हेड को, माथे को इस तरीके से, तो इससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा। और कम से कम इसको आपको 10 सेकेंड या 30 सेकेंड या 1 मिनट, डिपेंड्स कि आप कितने अभ्यस्त हैं और कितनी आसानी से रुक सकते हैं। तो इस पोस्चर का अभ्यास करने के बाद कलाइयों में थोड़ा दर्द हो गया होगा और हाथों को और पैरों को रिलैक्स करने के लिए अब हम अपने दोनों पैरों को ऐसे बॉडी के सामने स्ट्रेच कर रहे हैं और दोनों हाथों को बॉडी के पीछे रख रहे हैं और रिलैक्स करेंगे।
अब हम दूसरे पोस्चर के अभ्यास की तरफ आगे बढ़ेंगे, जिसका कि नाम है ससाग आसन, या इंग्लिश में इसे रैबिट पोज के नाम से जानते हैं। इस आसन का अभ्यास जब आप करते हैं ना, तो आपके हेड रीजन की तरफ ब्लड फ्लो तो इम्प्रूव होता ही होता है, आपके स्पाइनल कॉर्ड की फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो इम्प्रूव होती है। और थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान, तो इसको और भी इजी करने के लिए मैं हूँ आपके साथ। तो इस आसन के अभ्यास के लिए सबसे पहले मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी कि आपके सर का ऊपरी हिस्सा क्राउन जो है उसको आपको मैट पर रखना है। तो अगर आपको नहीं पता कि क्राउन कौन सी जगह है, तो अपने हाथ के दो अंगूठे इसको कान के पास रखिए और धीरे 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 दोनों अंगूठे के जो टिप है जहाँ पर एक दूसरे के साथ मिले, ये वाली जगह, इस वाली जगह को आपको मैट पर रखना है। मैंने शुरू में इसीलिए बता दिया ताकि अभ्यास के दौरान आपको पता हो। तो अब क्या करेंगे, आराम से वापस से हम वज्रासन में बैठेंगे। वज्रासन में जब आप बैठें, जिनको घुटने में दर्द है वज्रासन अवॉइड करें। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ध्यान रखना है कि आपकी योगा मैट थोड़ी मोटी हो जिससे घुटने पर आप आसानी से आ सके। और अगर योगा मैट मोटी नहीं है तो आप अपनी एग्जिस्टिंग योगा मैट को ऐसे मोड़ लें, टू फोल्ड कर लें। टू फोल्ड करने के बाद ऐसे बैठ गए हैं। अब क्या करें, वापस से ऐसे टेबल टॉप पोजीशन पे आ जाएं। टेबल टॉप पोजीशन पे आने के बाद दोनों घुटनों के बीच में कमर जितना फासला कर लें। कमर जितना फासला करने के बाद अब धीरे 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 अपने सर को हम अपनी योगा मैट पर रखेंगे, दोनों घुटनों के बीच में एग्जैक्टली। तो जितना करीब आप ला सके आपकी फ्लेक्सिबिलिटी पर डिपेंड करता है, इस तरीके से ऐसे। तो आप जब अपने आ, सर के ऊपरी हिस्से को मैट पर ड्रॉप करेंगे ना, तो आपका जो हिप है ये छत की तरफ होगा, इस तरीके से ऐसे। और फिर उसके बाद अपने दोनों पैर की एड़ियों को उठाएं छत की तरफ, अपने पैर की उंगलियों को ऐसे टक करें और फिर उसके बाद अपने पैर की एड़ियों को पकड़ लें ऐसे, इस तरीके से, और होल्ड करके रखें कम से कम 10 से 20 सेकेंड और फिर उसके बाद रिलीज़ कर दें। अब बहुत से लोगों के लिए ये फ्लेक्सिबिलिटी के कारण बहुत चैलेंजिंग होगा कि एड़ियों को ना पकड़ पाएँ, तो सिंपली आप क्या करें कि अपने क्राउन एरिया को ऐसे मैट पर रख दें जहाँ तक रख सकते हैं, और फिर उसके बाद अपने पैर को जहाँ तक हाथ पहुँचे वहाँ तक रख लें और कमर को कोशिश करें उठा के रखें, ऐसे बैठ के नहीं करना है, ऐसे ऐसे कमर को उठाना है, हिप को ऐसे उठाना है और फिर उसके बाद क्राउन को रख देना है। एड़ी ना पकड़ पाए तो हाथ जहाँ तक पहुँचे वहाँ तक रखें और फिर उसके बाद एड़ी अगर पकड़ सकते हैं तो ऐसे होल्ड करके रखें।
फिर उसके बाद पोस्चर को रिलीज कर दें। फिर उसके बाद ये अभ्यास करने के बाद यहीं पर अपनी एड़ियों के ऊपर, एड़ियों को जोड़ा, एड़ियों को बाहर खोला, अंगूठों को जोड़ के रखा और फिर उसके बाद अपनी एड़ियों पर बैठ गए और अब अभ्यास कर रहे हैं बाल आसन का। अपने माथे को फ्लोर की तरफ लेके जाएं और ड्रॉप कर दें अपने माथे को फ्लोर पर और दोनों हाथों को अपने बॉडी के साइड में रखते हुए हेड डाउन कर दें ऐसे। लेकिन आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे कि जिनका पेट बहुत बड़ा होगा या कि फिर आप हेड ऐसे ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं, हेड ड्रॉप नहीं कर पा रहे, वो लोग क्या करेंगे, ऐसे मुट्ठियां बना के सर के नीचे रख लें। सेकेंड वेरिएशन हो गया। थर्ड वेरिएशन क्या कर सकते हैं कि दोनों घुटनों को ऐसे खोल लें और उससे क्या होगा, पेट जो है आपका दोनों घुटनों के बीच में था, आ, मैट पर आ गया ऐसे, और उसके बाद फिर आप चेस्ट को और हेड को ड्रॉप कर सकते हैं और दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रख सकते हैं। तो इस तरीके से एक ही पोस्चर को आप अपने बॉडी की कंडीशन के हिसाब से, फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि आपको सेम लाभ मिले। तो बाल आसन का अभ्यास, चाइल्ड पोज का अभ्यास। तो बाल आसन का अभ्यास कम से कम आप 30 सेकेंड या एक मिनट तक करके रखें, क्योंकि ये आसान भी है और आसानी से ये आपके आ, मन को शांत करेगा, आपके माइंड को काम डाउन करेगा, नर्वस सिस्टम को काम डाउन करेगा। और आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी हम मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे जाते हैं, किसी भी रिलीजियस प्लेस पे जाते हैं, तो हम हमेशा अपने सर को झुकाते हैं, सजदा करते हैं ना। तो उसका मकसद यही है कि आपका मन शांत हो। जैसे ही आप ऐसे मत्था टेकते हैं, फिर उसके बाद जब उठते हैं तो आपको एक बहुत रिलैक्सेशन महसूस होता है। तो उसके पीछे का रीज़न यही है कि ब्लड फ्लो आपके सर की तरफ इम्प्रूव हो और आप शांत हो जाएं। चलिए बढ़ते हैं अगले आसन की तरफ, लेकिन उसके पहले आराम करना भी ज़रूरी है। तो अब दोनों पैरों को वापस से खोल लिया, दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रख लिया, रेस्ट करें। अब बढ़ते हैं अगले और चौथे अभ्यास की तरफ, जिसका नाम है पश्चिमोत्तानासन या सीटेड फॉरवर्ड बेंड। इसका अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहे तो मन शांत होगा, नर्वस सिस्टम काम डाउन होगा। इसके साथ जैसे पश्चिमोत्तानासन, पश्चिम मीन्स पीछे की जितनी भी मांसपेशियां हैं, बैक की जितनी भी मांसपेशियां, चाहे आपके घुटने के पीछे, चाहे आपकी पूरी रीढ़ की हड्डी, इसमें ज़बरदस्त खिंचाव आएगा, जिससे फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। साथ ही पेट पर दबाव आने से ये आपका डाइजेशन भी बेहतर करता है। तो कैसे करेंगे इसका अभ्यास? दोनों पैरों को जोड़ लिया है, दोनों हाथों को इस तरीके से उठाएं और थोड़ा सा पीछे की तरफ जाएं, ऐसे लीन बैक हो जाएं। ऐसा लीन बैक इसलिए हो रहे हैं ताकि स्पाइनल कॉर्ड लेंथन हो जाए। हाथ को जितना हो सके छत की तरफ खींचें और फिर उसके बाद अपने ध्यान को अपने लोअर बैक पर रखें। खिंचाव कैसा आ रहा है, नाभि को हल्का सा अंदर की तरफ खींचें और ऐसा महसूस करें कि आपको आगे से कोई पुल कर रहा है, खींच रहा है। और फिर धीरे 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 अब आपकी थाई का दबाव पेट पर आ रहा है, छाती जो है थाई की तरफ जा रही है और माथा आपका घुटने की तरफ ऐसे, और अपने पैर को पकड़ लें और कम से कम 10 सेकेंड यहाँ पर रुकेंगे। 30 सेकेंड रोक सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। नॉर्मल ब्रीदिंग करते हुए, ब्रीद करते हुए और फिर सांस लेते हुए उठ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, हर किसी के बस की बात नहीं है कि वो पश्चिमोत्तानासन में इतना आगे झुक जाएं। जिनको लोअर बैक पे टेंशन है वो तो इतना ज़्यादा एक्सट्रीम झुकेंगे तो उनकी लोअर बैक की टेंशन और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो ना करें। इसीलिए कहा जाता है कभी भी योग का अभ्यास किसी प्रशिक्षित योग गुरु की निगरानी में करें, क्योंकि हर एक योगा पोस्चर हर एक इंसान के लिए नहीं होता है और इन छोटी-छोटी वीडियोस में हर एक इन्फॉर्मेशन दी भी नहीं जा सकती है। तो अब अगर इतना सामने नहीं झुक सकते हैं तो क्या करेंगे? कोई बात नहीं, मेरी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी जितनी होगी उतना ही अभ्यास करेंगे। हो सकता है आज फ्लेक्सिबिलिटी इतनी नहीं है आगे झुकने की, तो क्या कर सकते हैं, इतना झुक जाएं जहां तक हाथ पहुंचे। बस आपको देखना है कि क्या आपको कमर पर खिंचाव आ रहा है, क्या आपको पैरों के पीछे खिंचाव आ रहा है, और अगर आ रहा है तो आप अपने आप सही आसन का अभ्यास कर रहे हैं। तो जितना आप आगे झुक सकते हैं अपनी फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से उसी तरीके से अभ्यास करें। अब हम पांचवें आसन का अभ्यास करेंगे जिसका कि नाम है सेतुबंध आसन, या इंग्लिश में इसे ब्रिज पोज कहते हैं। तो आराम से अपने पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखेंगे, हथेलियों को सीलिंग छत की तरफ नहीं फ्लोर की तरफ ऐसे टर्न कर देंगे। दोनों घुटनों के बीच में अपनी कमर जितना फासला रखेंगे, जोड़ के नहीं रखेंगे, ऐसे दूर करके रखेंगे और बहुत दूर भी नहीं कर देंगे, है ना, इतना कि आपकी कमर जितना फासला हो जाए। और फिर उसके बाद धीरे से सांस, अब यहाँ पर आप नॉर्मल ब्रीदिंग भी कर सकते हैं या कि फिर सांस लेते हुए हिप को उठाएं, और अगर 10 सेकंड तक रोक रहे हैं तो पॉस्चर को रोकें और सांस को भी रोक लें, और अगर ज़्यादा देर तक रोक रहे हैं तो नॉर्मल ब्रीदिंग करते रहें। हिप को उठाएं अच्छी तरीके से और अपने पेट को हल्का सा अंदर की तरफ पुल करें। अपनी ग्लूट मसल्स को जो है कमर की हिप्स की मसल्स को टाइट कर लें। थाई पर जो फायर फील रहा है उसको महसूस करें। गर्दन जो लॉक है इसको महसूस करें। कंधों को हल्का सा अंदर की तरफ लेके आएँ और यहाँ पर ब्रीद करते रहें, ब्रीद करते रहें। जब तक होल्ड कर सकते हैं होल्ड करें और फिर धीरे से ऐसे हिप्स को ड्रॉप कर दें। तो इस पोस्चर का भी अभ्यास आप तीन सेट कर सकते हैं और रोकने का जो टाइम है तीस सेकेंड तक तो रोके ही रोकें, चाहे वो पश्चिमोत्तानासन हो, चाहे सेतुबंधासन हो, चाहे पर्वतासन हो, शशांकासन, बालासन। थर्टी सेकेंड मिनिमम कोशिश कीजिए होल्ड करके रखिए, ब्रीदिंग आप नॉर्मल करके रखिए। अब दोनों पैरों को ऐसे धीरे धीरे सीधा कर लें और दोनों हाथों को बॉडी में साइड, बॉडी के साइड में रख के कम से कम पाँच से दस मिनट आपको शवासन में लेटे रहना है और आपको आराम करना है। कभी भी शवासन को स्किप मत कीजिए। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन yoga क्लासेस में। इन ऑनलाइन yoga क्लासेस को कोई भी व्यक्ति ज्वाइन कर सकता है, चाहे आप बिगनर हैं, चाहे आप ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं या आपको कोई हेल्थ कंडीशन है। इन yoga क्लासेस में आपको क्या सीखने के लिए मिलेगा? हर दिन अलग-अलग तरीके से क्लासेस शेड्यूल होती हैं, जिसमें आपको अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, यौगिक क्लिनजिंग टेक्निक, मेडिटेशन की टेक्निक, साथ ही लाइफस्टाइल को बेहतर करने के लिए कुछ ऐसे इजी टिप्स आपको बताए जाते हैं कि जिससे आपकी आधे से ज़्यादा समस्या तो यूँ ही सॉल्व हो जाती है। आज इन ऑनलाइन yoga क्लासेस की मदद से मैं देश और दुनिया के बहुत से स्टूडेंट्स के साथ ऑलरेडी जुड़ी हुई हूँ और उनको अपनी निगरानी में योग का अभ्यास कराती हूँ। और आपको पता है, इन ऑनलाइन yoga क्लासेस को ज्वाइन करने के बाद मेरे स्टूडेंट्स की हेल्थ कंडीशन में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त चेंजेस देखने के लिए मिले हैं। जैसे कि अगर उनको नींद नहीं आती थी, थायराइड की समस्या थी, डायबिटीज़ की समस्या थी, थी पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या थी, शरीर में किसी भी तरीके के जॉइंट्स में पेन, चाहे knee pain, back pain, lower back pain, cervical pain, ऐसी समस्याओं में उनको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिला है। बहुत सी महिलाएं या बहुत से पुरुष ऐसे थे जिनको बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिव स्ट्रेस होता था, डिप्रेशन या एंग्जाइटी की समस्या थी, उनमें भी उनको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिले हैं। लेकिन किसी कारण से अगर आप ये क्लासेस सुबह सात बजे जूम के माध्यम से नहीं ज्वाइन कर पाते हैं तो मैंने कुछ कोर्सेज डिज़ाइन किए हैं बिगनर्स के लिए। तो आप इन कोर्सेज को परचेस करते हैं तो आपके पास ये सहूलियत हो जाती है कि इन वीडियोस को प्ले करके आप दुनिया के किसी भी कोने में हो और किसी भी वक्त अपनी सहूलियत के हिसाब से इन वीडियोस को प्ले कीजिए और अपने प्रैक्टिस को शुरू कर दीजिए।
तो अगर आप इन क्लासेस के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो आप मेरी Website विजिट कर सकते हैं www.yogawithshaheeda.com, या मैंने यहाँ पर ये नंबर शेयर किया हुआ है, इस पर आप सिर्फ एक व्हाट्सएप कर दें तो आपको मेरी टीम के द्वारा सारी की सारी डिटेल भेज दी जाएगी। हाँ, ये कोर्सेज भी कंप्लीट बिगनर फ्रेंडली है, तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। आपको सिर्फ करना क्या है कि मेरी Website पर विजिट करना है या कि मुझे एक व्हाट्सएप कर देना है ताकि आपको क्लास के बारे में हर एक जानकारी मिल जाए। तो देखा आपने स्टेप बाय स्टेप मैंने कितनी आसानी से आपको इन सारे योगासनों का अभ्यास बताया। आशा करती हूँ आपको सारे के सारे पोस्चर्स अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। अब आप बिना किसी परेशानी से इन योगाभ्यासों को हर दिन अपने घर में खुद भी करेंगे और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और अपने घर वालों को भी मोटिवेट करेंगे कि वो योग का अभ्यास करें। अगर आप उनकी मदद करना चाहते हैं ना तो ये वीडियो भी उन तक फॉरवर्ड कर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बना के मैंने तो अपना काम कर दिया। अब आपको करना क्या है कि ये अच्छी सी वीडियो उन तक ज़रूर फॉरवर्ड कर देनी है, शेयर कर देनी है। अगर आप चाहते हैं कि आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं फ्यूचर में वीडियो बनाऊं तो जल्दी से मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि कौन से टॉपिक पर आप चाहते हैं मैं तसल्ली से अच्छी तरीके से एक वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड करूं। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है और ये वीडियो अभी आप अंत तक देख रहे हैं तो इसके लिए थैंक यू. लेकिन अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मुझे इससे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद प्यारा सा कमेंट छोड़ दीजिए, एक लाइक कर दीजिए, इतना ही चाहिए मुझे और कुछ भी नहीं। अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी। नमस्ते।